नमस्कार प्यारे बच्चों, Maths with PK में आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, थंबनेल देखकर आप लोगों को पता लग गया होगा कि आज हम लोग क्या करने वाले हैं। राजस्थान बोर्ड Class 12 MATHS का CHAPTER 1 COMPOSITE FUNCTIONS जो है उसके प्रीवियस ईयर में जितने भी QUESTIONS आए हुए हैं प्रीवियस ईयर के पेपर्स में, उन सभी QUESTIONS का, उन सभी प्रश्नों का यहाँ पर हम सॉल्यूशन हल देखने वाले हैं। तो आज आप लोगों को पता चल लग जाएगा कि कैसे QUESTIONS आते हैं एग्जाम में और घुमा फिरा के भी आते हैं। तो बने रहना मेरे साथ, पूरा वीडियो जरूर देखना है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो आप लोगों को अच्छा ही लगेगा, लाइक करना ही करना है, शेयर करना ही करना है। ऊपर आई के निशान पे क्लिक करके आप लोग CHAPTER 1 की थ्योरी की और एक्सरसाइज की वीडियोस भी देख लें, ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से यहाँ पर समझ में आ जाए। और टेलीग्राम में जाना, Maths with PK सर्च करना, चैनल और ग्रुप ज्वाइन करना है। तो करते हैं स्टार्ट, लेट्स स्टार्ट। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो 2019 के पेपर में आया हुआ है, एक नंबर का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, यदि एफ आर से आर वास्तविक संख्याओं के सेट में डिफाइन है, एफ एक्स बराबर साइन एक्स और जी बी आर से आर में डिफाइन है, जी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, हमें जी ओ एफ एक्स निकालना है। और ये क्वेश्चन जो है ये आपको पता होना चाहिए, आपकी बुक में मेरे ख्याल में CHAPTER 1 में एग्जाम्पल 2 होना चाहिए, देख लेना। वहाँ पर एक और वैल्यू है एफ ओ जी एक्स ना, और वो इक्वल है कि नहीं, ये भी हमने प्रूफ किया हुआ है ना क्रम विनिमेयता से पहले। तो देखिए इसका सोल्यूशन देखते हैं। एफ आर से आर में डिफाइन है, ये आप लोगों को लिखना पड़ेगा। यहाँ पर जो दी हुई वैल्यू है वो सारी की सारी लिखनी पड़ेगी सॉल्यूशन में, ठीक है ना। और जी बी आर से आर में डिफाइन है और जी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, तो ये तो दिया हुआ था, हमने ऐसा कैसा लिख लिया। हमें निकालना जी एफ एक्स, जी एफ जो वो किस में डिफाइन होगा वो भी लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर सारे सेट जो आ रही हैं तो आर से आर में डिफाइन होगा। और जी ओ एफ एक्स हम निकालें तो जी ओ एफ एक्स, छोटा कोष्टक लगाना ना बोलें, बंद करना ना बोलें कोष्टक में जी ओ एफ को, ठीक है ना। अब हमें पता है कि मैंने आप लोगों को बताया कि एक्स जो है वो छोटे कोष्टक को हटाएगा और देखेगा कहाँ पर है ओ, तो ये रहा ओ, और जहाँ पर ओ है वहाँ पर लगेगा बड़ा कोष्टक और एफ के साथ में आ जाएगा एक्स, ठीक है ना। एफ एक्स की जो वैल्यू है वो पुट करेंगे, साइन एक्स है तो जी साइन एक्स हो जाएगा, बड़ा कोष्टक हट जाएगा, उसकी जगह आ जाएगा छोटा कोष्टक, क्योंकि हमें आवश्यकता नहीं है बड़े कोष्टक के ना। हमने अंदर की जो वैल्यू है छोटा कोष्टक जो है वो क्लियर कर लिया है इसमें यहाँ पर, है ना, और आ गया साइन एक्स। तो जी साइन एक्स और जी एक्स हमें पता है क्या है, एक्स स्क्वायर, एक्स की जगह पुट कर देंगे साइन एक्स, तो पुट कीजिए तो साइन एक्स और यहाँ पर स्क्वायर है तो इसका होल स्क्वायर, और साइन एक्स का होल स्क्वायर का मीनिंग आपको पता है साइन स्क्वायर एक्स होता है। ये हमारा हो जाएगा आंसर, ठीक है ना। और आप लोगों को पता ही है कि साइन एक्स का स्क्वायर जो है वो इक्वल नहीं होता साइन स्क्वायर एक्स के, ये कभी भी इक्वल नहीं होते, ध्यान रखें। उसके बाद में बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए 2019 के पेपर में आया हुआ है और 2 नंबर का आया हुआ है, तो यहाँ पर टोटल 3 नंबर हो जाते हैं। तो 3 नंबर का ये जो चैप्टर है आता है एग्जाम में। क्या कह रहा है क्वेश्चन में, यदि एफ एक्स बराबर x minus three upon x plus one हो तो एफ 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 एक्स ज्ञात कीजिए। If f x equals to x minus three upon x plus one then find f f f x. कैसे निकालेंगे आपको पता होना चाहिए। मिसलेनियस में ये मेरे ख्याल में तीसरा एग्जाम, तीसरा क्वेश्चन होना चाहिए, देख लेना जी। मिसलेनियस 1 में एफ एक्स बराबर x minus three upon x plus one, और यहाँ पर हमें ये वैल्यू निकालनी है, F square bracket F curly bracket F x, है ना, ये वैल्यू हमें निकालनी है। एफ एक्स की वैल्यू पुट करेंगे सबसे पहले, अंदर वाली जो वैल्यू जो ये है इसका सॉल्यूशन करेंगे। तो एफ मंझला कोष्टक और एफ एक्स की जगह ये वाली value x minus three upon x plus one, ठीक है जी। अब यहाँ पर ये अंदर जो है वैल्यू ये बन गई है एफ एक्स, है ना, इसको मैं कैपिटल एक्स मान लूँ ना, तो ये एफ एक्स बन गया x minus three upon x plus one. तो एफ एक्स में एक्स की जगह हम ये वैल्यू पुट करेंगे, क्लियर है, पुट कर देते हैं। तो बाहर तो एफ पड़ा हुआ है और ये एफ एक्स जो अंदर वाली वैल्यू इसका सॉल्यूशन हम कर रहे हैं। एक्स की जगह ये वैल्यू पुट कर देते हैं x minus three upon x plus one में। तो देखिए एक्स की जगह पुट किया x minus three upon x plus one, ठीक है जी, इस एक्स की जगह ये पूरी वैल्यू, फिर माइनस थ्री है अपॉन में एक्स की जगह ये value x minus three upon x plus one plus में वन। इसका सोल्यूशन करते हैं, क्या रिजल्ट आएगा। तो एफ बड़ा कोष्टक एलसीएम लेंगे, ऊपर एक्स प्लस वन आएगा और वैल्यू अंदर आएगी यहाँ पर देखिए x minus three, x plus one जो है वो माइनस थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो minus three x minus three बनेगा। फिर मैन वाला ब्रैकेट ये वाला हमने ले लिया, एम ब्रैकेट नहीं बट्टा ले लिया, माफ़ कीजिए, और यहाँ पर एक्स प्लस वन एलसीएम आएगा नीचे भी, और x minus three one x plus one से मल्टीप्लाई हुआ तो plus x plus one. Clear है जी, कोई मिस्टेक नहीं करनी है, ध्यान रखिए, बड़े आराम से करना है। कैलकुलेशन वाले जो क्वेश्चन होते हैं उनमें मिस्टेक कैलकुलेशन में ही होती है ना, ध्यान रखें। तो यहाँ पर जोड़ बाकी में ही होती है, तो वो जोड़ बाकी जो वो सही होने चाहिए। तो एक्स माइनस थ्री एक्स कितना होगा, माइनस का two x, minus three minus three minus का सिक्स, अपॉन में एक्स प्लस वन है, और यहाँ पर ये हमें लेने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि आपको पता है कि एलसीएम में सेम वैल्यू है तो ये कट जाएगी। और अब नीचे क्या बचा, x plus x two x minus three plus one minus two होगा। ऊपर नीचे कुछ वैल्यू कॉमन आ रही है वो कॉमन ले लेते हैं, माइनस टू को कॉमन ले लेते हैं ताकि ऊपर माइनस हट जाए। तो ऊपर हमने माइनस टू कॉमन लिया तो यहाँ बचेगा एक्स, माइनस कॉमन ले लिया, सिक्स में से टू कॉमन लिया तो थ्री बचेगा, तो एक्स प्लस थ्री। नीचे हमने माइनस टू कॉमन लिया तो यहाँ पर तो प्लस है तो माइनस एक्स बचेगा, यहाँ पर माइनस टू पूरा ही कॉमन आ गया तो प्लस का वन बचेगा। कई बच्चे पूरा कॉमन लेते हैं तो अंदर जीरो कर देते हैं, अंदर जीरो कैसे हो जाएगा, अंदर तो वन ही बचेगा ना।
अब देखिए माइनस टू से माइनस टू जो है वो कट जाएगा जी, ठीक है, और वैल्यू जो बच रही है वो क्या बच रही है, एक्स प्लस थ्री अपॉन में वन प्लस का है, इसको पहले लिख लेते हैं, एक्स माइनस का है इसको बाद में, और ये हमारे पास में फिर से रूप बन गया एफ एक्स का ना, एफ और ये पूरी वैल्यू एक्स के मान लें तो ये x plus three upon one minus x जो है वो एक्स की जगह हम पुट कर देंगे एफ एक्स में, यहाँ पर पुट कीजिए, एक्स की जगह पुट करेंगे x plus three upon one minus x, और यहाँ पर हमारे पास में माइनस थ्री है तो माइनस थ्री, नीचे प्लस वन का भी ध्यान रखना है, एक्स की जगह तो ये वैल्यू है ही अपॉन वन माइनस एक्स और प्लस वन। इसका सोल्यूशन करेंगे तो हमारे पास में आंसर आ जाएगा। एलसीएम ले लेते हैं वन माइनस एक्स, तो ऊपर है x plus three, minus three multiply होगा वन माइनस एक्स से, minus three minus minus plus three x और अपॉन में x one minus x LCM में आया। ये वाला बट्टा जो मेन बट्टा है उसका ध्यान रखें, उसको बड़ा ही लिखें हमेशा, एक्स प्लस थ्री और वन मल्टीप्लाई होगा वन माइनस एक्स से तो वन माइनस एक्स ही आएगा। यहाँ पर एलसीएम जो वो सेम है, कट रहा है, काट दिया हमने, और यहाँ पर एक वैल्यू और कट रही है, थ्री से माइनस थ्री, नीचे एक्स से माइनस एक्स, क्या बचेगा x plus three x four x, three plus one four, four से फोर भी काट देते हैं और वैल्यू बचेगी हमारे पास में एक्स, तो एक्स हमारा यहाँ पर होगा आंसर। क्लियर है जी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, यदि एफ आर से आर डिफाइन एफ एक्स बराबर x square minus five x plus seven हो तो एफ इनवर्स वन का मान ज्ञात कीजिए। दो हज़ार अट्ठारह में आया हुआ है, एक नंबर का क्वेश्चन है, तो उस हिसाब से हमें यहाँ पर सॉल्यूशन देना है। और मेरे ख्याल में आपकी बुक में ये क्वेश्चन नहीं है, और हो तो कमेंट में बता देना मुझे। तो मैंने जितना स्टडी किया है उस हिसाब से बता रहा हूँ आप लोगों को। तो सेल्फ डिज़ाइन QUESTIONS आते हैं, बोर्ड खुद बनाता है। तो देखिए यहाँ पर एफ आर से आर में डिफाइन है एफ एक्स बराबर x square minus five x plus seven, और यहाँ पर एफ इनवर्स वन की वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक है ना। तो देखिए एफ इनवर्स वन का मीनिंग क्या आप लोगों को पता होना चाहिए ना, तभी आप लोग निकाल पाओगे। थोड़ा सा यहाँ पर मैं समझा देता हूँ। आर से आर में है, हमें पता है कि एफ एक्स दिया हुआ तो एक्स जो है वो प्रांत में होगा, डोमेन में होगा। वन जो है एफ इनवर्स निकाल रहे हैं तो वन जो है वो को डोमेन में होगा ना, उल्टा निकाल रहे हैं। तो इस वन के लिए डोमेन में हमें अवयव निकालना है। इसका मतलब ये है एफ इनवर्स वन का मतलब क्या है, इस वन के लिए हमें डोमेन में निकालना कोई अवयव, और एक्स जो है वो चर के रूप में है, तो हम मान लेते हैं कि एफ इनवर्स वन बराबर एक्स चर के रूप में है, तो कोई भी मान धारण कर लेगा, तो वन के लिए कौन सा मान धारण करेगा हमें पता चल जाएगा। तो इस एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है यहाँ पर। अब कैसे निकालेंगे, एफ इनवर्स को लेकर आएंगे एक्स की तरफ, तो वन बराबर हो जाएगा एफ एक्स, इनवर्स इधर आएगा तो एफ बन जाएगा ना एफ इनवर्स का। और यहाँ पर देखिए एफ एक्स हमें दिया हुआ है ये वाली वैल्यू, तो वन बराबर x square minus five x plus seven, one को इधर लेके आएंगे तो x square minus five x plus seven और माइनस का वन हो जाएगा, यहाँ बचेगा जीरो, तो ये जीरो बचा जी। और यहाँ से वैल्यू आएगी x square minus five x seven minus one plus का सिक्स, और यहाँ से हम कर लेते हैं फैक्टर माइनस फाइव एक्स के। आपको पता है थ्री इंटू टू सिक्स होता है, तो माइनस का टू एक्स माइनस का थ्री एक्स प्लस का सिक्स, ठीक है जी। दोनों को जोड़ा तो माइनस का फाइव एक्स आया, दोनों को मल्टीप्लाई किया तो एक्स स्क्वायर और सिक्स का मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए, तो ये आ रहा है six, three into two six, x into x x square minus minus plus, ठीक है जी। उसके बाद में देखिए कॉमन जो आ रहा है वो ले लेते हैं कॉमन, एक्स कॉमन आया तो x minus two minus three हमने कॉमन लिया तो यहाँ एक्स, यहाँ पर माइनस टू इक्वल में जीरो। यहाँ से दो फैक्टर हमारे पास में कौन कौन से आए, x minus two x minus three, दो फैक्टर आए तो दो सॉल्यूशन होंगे, और दो सॉल्यूशन कौन से होंगे, पहले हमने लिया कि x minus two equals to zero, तो एक्स बराबर हमारे पास में टू, या एक्स माइनस थ्री बराबर हमने जीरो लिया तो एक्स बराबर थ्री होगा। यहाँ पर या ज़रूर लगाएं तथा मत ना लगाएं, या का मतलब होता है कि या तो ये जीरो है या फिर ये जीरो है ना, दोनों में से एक जीरो होगा तभी ये जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर या लगाना है, तो दो सॉल्यूशन हो गए वन के लिए, क्योंकि एक्स की वैल्यू है ना, तो एफ इनवर्स वन जो है उसके दो मान हो गए टू और थ्री, ठीक है ना। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर दो हज़ार अट्ठारह में आया हुआ है और दो नंबर का क्वेश्चन है, एक नंबर का पिछला था ही, तो टोटल हो गए तीन नंबर है ना। क्वेश्चन है यदि एफ आर से आर परिभाषित है, एफ जो वास्तविक संख्याओं में डिफाइन है, जी भी वास्तविक संख्याओं में डिफाइन है रियल नंबर में, और इस प्रकार डिफाइन है कि एफ एक्स बराबर x square plus three, g x बराबर one minus one upon one minus x, तो जी ओ एफ एक्स और एफ ओ जी एक्स ज्ञात कीजिए। तो ये एग्जाम्पल फाइव जो आपकी बुक में बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है, वहाँ पे थ्री की जगह टू दिया हुआ है और ये वैल्यू जो है वहाँ पर कुछ और थी, उसी को डिजाइन करके यानी कि मॉडिफाई करके और यहाँ पर ये वैल्यू हमें दे दी गई है। कैसे, देखिए ऐसे एफ जो है वो आर से आर में है, लिखना पड़ेगा, और एफ एक्स बराबर x square plus three, g भी आर से आर में डिफाइन है, ये भी लिखना पड़ेगा, और जी एक्स बराबर one minus one upon one minus x. इसको थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो यहाँ पर एलसीएम आएगा वन माइनस एक्स या मल्टीप्लाई होगा वन से, तो वन माइनस एक्स और यहाँ माइनस का वन है ही, वन से माइनस वन जो है वो कट रहा है जी, तो ये हमने काटा तो हमारे पास में वैल्यू बचेगी minus x upon one minus x. ऊपर नीचे माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास में क्या वैल्यू आएगी, ऊपर देखिए माइनस माइनस प्लस एक्स और नीचे वन जो है वो माइनस का हो जाएगा और माइनस का जो है वो प्लस का हो जाएगा, तो एक्स माइनस वन वैल्यू हो जाएगी ना, ये माइनस का है तो प्लस का हो गया। तो ये जो वैल्यू दी हुई थी इसी को ही यहाँ पर मॉडिफाई करके और ये वैल्यू हमें दे दी गई है ना क्वेश्चन में। तो इस तरह से चेंज कर सकता है। तो रटे ना, रटेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, समझते चलें एक एक पॉइंट को मेरे साथ में, ठीक है ना। तो अब देखिए हम निकाल लेते हैं जी ओ एफ एक्स एफ ओ जी एक्स। पहले जी ओ एफ एक्स की बात करूँ तो जी ओ एफ जो है वो किस में डिफाइन होगा, यहाँ पर देखिए सारे सेट जो वो आर ही हैं तो आर से आर में डिफाइन होगा। तो जी ओ एफ एक्स निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए जी ओ एफ एक्स के लिए हमें पता है कि यहाँ पर ओ आ रहा है तो ये ओ की जगह बड़ा कोष्टक एफ के साथ में एक्स, एफ एक्स बन गया। एफ एक्स की वैल्यू क्या है, x square plus three, put करेंगे एक्स स्क्वायर प्लस थ्री और ये बन गया जी एक्स। जी एक्स हमारे पास में क्या है, ये वैल्यू आई हमारे पास में जी एक्स की। आप चाहें तो इस वैल्यू से भी निकाल सकते हो, इस वैल्यू से भी निकाल सकते हो, दोनों सेम ही है, दोनों इक्वल है ना। तो ये हमने मॉडिफाई कर लिया है ना इस वैल्यू को, तो हम पुट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए एक्स की जगह ये पूरी वैल्यू हमें पुट करनी है, ठीक है ना। तो पुट कीजिए इस एक्स की जगह x square plus three upon में x square plus three minus one, हमने पुट किया तो रिजल्ट आया x square plus three upon x square plus two. दूसरी बात, यहाँ से अगर मैं ये वैल्यू लूँगा ना तब भी यही रिजल्ट हमारे पास में आएगा। कैसे आएगा, ये एक आंसर हो चुका है, ध्यान रखें जी ओ एफ एक्स के लिए, ठीक है जी। और यहाँ से मैं ये वैल्यू लेता हूँ तो देखिए क्या आंसर आएगा, one minus one upon one minus इस एक्स की जगह ये वैल्यू पुट करेंगे ना, क्योंकि ये है जी एक्स। फिर से समझ लीजिए, कई बच्चों के समझ में नहीं आता कि कहाँ वैल्यू पुट करनी होती है। ये है जी एक्स, यहाँ पर भी ये जी एक्स है, तो यहाँ पर ये जो एक्स है उसके लिए ये एक्स है, तो यहाँ पर हमारे पास में ये अगर कैपिटल एक्स है तो हमें इस एक्स की जगह ये कैपिटल एक्स पुट करना पड़ेगा, है ना। बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। पुट करेंगे तो x square plus three, x square plus three और यहाँ से one minus one upon one minus, minus को अंदर मल्टीप्लाई किया, minus x square minus three और वैल्यू आएगी वन माइनस वन अपॉन, क्या वैल्यू आएगी, minus x square minus two, one minus three minus two होगा। इस माइनस को दोनों में कॉमन ले लेते हैं, इस माइनस में शामिल करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना। कैसे कि one minus one upon minus common ले लिया, एक्स स्क्वायर प्लस टू बचा अंदर यहाँ पर, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा मल्टीप्लाई होके, होता ना यहाँ से मल्टीप्लाई, क्योंकि माइनस जो ऊपर नीचे जा सकता है, ध्यान रखें। और ये वैल्यू जो है ये ऊपर की वैल्यू है तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो हमारे पास में जी ओ एफ एक्स क्या आ रहा है, यहाँ से देखिए one plus one upon x square plus two, ठीक है जी। और यहाँ से एलसीएम लिया तो एक्स स्क्वायर प्लस टू और ऊपर x square plus two plus one, तो x square plus three upon x square plus two, LCM ले लिया, ये मल्टीप्लाई हो गया एक्स स्क्वायर प्लस टू से वन जुड़ गया, और यही आंसर हमारे पास में यहाँ पर आया था, है ना, सेम ही आएगा, घबराने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है जी। हालांकि दो ही नंबर का क्वेश्चन है तो छोटा ही आंसर देना है, तो यहाँ तक आप लोगों को आंसर देना है। उसके बाद में एफ ओ जी, वो भी तो पूछा है ना, एक नंबर का तो ये हो गया, एक नंबर का और करना है ना, एफ ओ जी एक्स। तो एफ ओ जी जो वो आपको पता है डिफाइन होगा आर से आर में, और एफ ओ जी एक्स निकालेंगे तो एफ बड़ा कोष्टक जी एक्स, यही होगा, जी के साथ में एक्स आएगा। जी एक्स की वैल्यू आपने निकाली थी क्या, ये रही x upon x minus one, put कर दीजिए f x upon x minus one, और एफ एक्स में ये वैल्यू पुट कर दीजिए। एफ एक्स आपके पास में क्या है, ये रहा f x, x square plus three, put कर दीजिए एक्स की जगह, तो x upon x minus one, x square है तो इसका स्क्वायर हो जाएगा, और साथ में प्लस में थ्री है ना, प्लस में थ्री, ये हमारे पास में हो गया एफ ओ जी एक्स। और क्योंकि ये दो ही नंबर का है तो आगे इसको सॉल्यूशन इसका करने की आवश्यकता आप लोगों को है नहीं, फिर भी अगर आप लोग करोगे तो एलसीएम ले लोगे, ऊपर नीचे स्क्वायर होगा तो एक्स माइनस वन का स्क्वायर हो गया नीचे, और ऊपर जो है वो एक्स स्क्वायर हो गया, और प्लस में एक्स माइनस वन का स्क्वायर जो वो थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा एलसीएम लेते ही, ठीक है जी। और इसको सिंप्लीफाई करोगे तो एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर खोल लेना जी, ठीक है ना, वहाँ से कुछ कट जाए तो वो अलग बात है। यहाँ तक भी कर दिया तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से नीचे दोबारा आपको लिखना होता है, ध्यान रखें, तभी आपको नंबर जो है वो एकदम करेक्ट मिलते हैं ना, कटने के जो संभावना वो कम होती है। कि जी ओ एफ एक्स बराबर क्या आया था, x square plus three upon में एक्स स्क्वायर प्लस टू, इस तरह से दोबारा लिख दोगे ना, एफ ओ जी एक्स बराबर ये वैल्यू ये वैल्यू कोई भी लिख दीजिए दोनों में से, x upon x minus one का होल स्क्वायर प्लस थ्री, ये आपका आंसर हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव दो हज़ार सत्रह में आया हुआ है और तीन नंबर का ना बड़ा क्वेश्चन। देखिए इसका सॉल्यूशन क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यदि एफ आर से आर डिफाइन है, वास्तविक संख्याओं में एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर है और जी बी आर से आर डिफाइन है, जी एक्स बराबर टू एक्स है, तो ये तीनों वैल्यूज हमें निकालनी है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएगा बुक में कहीं ना कहीं, लेकिन टूटा फूटा मिलेगा ना। तो देखिए एफ आर से आर डिफाइन लिखना पड़ेगा, जो दिया हुआ है वो एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, और जी हमें दिया हुआ है यहाँ पर आर से आर, जी एक्स बराबर टू एक्स, यही दिया हुआ है। ये तीनों वैल्यूज हमें निकालनी है। सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पर जी ओ एफ एक्स की। तो जी ओ एफ जो आपको पता है आर से आर में डिफाइन होगा, सारे सेट जो है वो आ रही हैं यहाँ पर। तो जी ओ एफ एक्स क्या हो जाएगा, हमें पता है कि ये हो जाएगा जी बड़ा कोष्टक एफ एक्स, एफ एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स स्क्वायर, तो जी एक्स स्क्वायर हो गया। और हमें पता है जी एक्स बराबर टू एक्स है, तो इस एक्स की जगह एक्स स्क्वायर पुट करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर, ये हमारे पास में जी ओ एफ एक्स आ गया। ठीक है जी। अब बात कर लेते हैं हम एफ ओ जी एक्स की। तो एफ ओ जी जो है वो भी आर से आर, और एफ ओ जी एक्स और एफ बड़ा कोष्टक जी एक्स हो जाएगा। जी एक्स आपको पता है टू एक्स है, तो एफ टू एक्स हो गया। ठीक है जी, एफ टू एक्स हो गया और यहाँ पर एफ एक्स की वैल्यू एक्स स्क्वायर है, तो इस एक्स की जगह हम टू एक्स पुट कर देंगे, तो टू एक्स पुट किया इस एक्स की जगह, बाहर एक्स स्क्वायर है, वैल्यू कितनी हो जाएगी टू का स्क्वायर फोर एक्स स्क्वायर है ना। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं किसकी, एफ ओ एफ एक्स की। तो एफ ओ एफ जो है वो आपको पता है आर से आर में वो भी डिफाइन होगा, और एफ ओ एफ एक्स बराबर क्या होगा, एफ बड़ा कोष्टक एफ एक्स है ना, और यहाँ से एफ एक्स एक्स स्क्वायर है, तो इस एफ एक्स की जगह हमने एक्स स्क्वायर पुट कर दिया, अब ये बन गया एफ एक्स स्क्वायर, तो वापस पुट कर देंगे एक्स की जगह एक्स स्क्वायर, एक्स की जगह हमने एक्स स्क्वायर पुट कर दिया, बाहर स्क्वायर और एक, तो ये वैल्यू हो जाएगी एक्स की पावर फोर। तो ये हमारे पास में तीनों आंसर हो गए ना। लास्ट में दोबारा लिख देना कि जी ओ एफ एक्स जो है वो है two x square, F O G x जो है वो हमारे पास में फोर एक्स स्क्वायर, और एफ ओ एफ जो है वो है एक्स की पावर फोर। क्लियर है जी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो दो हज़ार सोलह के पेपर में आया हुआ है, तीन नंबर का क्या कह रहा है, एफ एक्स बराबर टू एक्स प्लस थ्री द्वारा प्रदत्त फलन एफ आर से आर पर विचार कीजिए, सिद्ध कीजिए कि एफ व्युत्क्रमणीय है, एफ का प्रतिलोम फलन भी ज्ञात कीजिए। Consider f R to R given by f x equals to two x plus three, so that f is invertible, find also the inverse of the function f. तो आप लोगों को पता है, मैंने पार्ट थ्री में बताया हुआ है कि एफ व्युत्क्रमणीय कब होता है, जब एफ एक एक की आच्छादक हो। ठीक है जी, तो एक एक की आच्छादक बाइजेक्शन हो और उस कंडीशन में हम प्रतिलोम फलन निकाल सकते हैं, इनवर्स फंक्शन निकाल सकते हैं। तो हमें एफ को यहाँ पर एक एक की आच्छादक प्रूव करना है और सारे काम हमारे ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। देखिए एफ आर से आर यहाँ पर डिफाइन है, एफ एक्स बराबर two x plus three. Part three में जब मैं आप लोगों को व्युत्क्रमणीय फलन प्रतिलोम फलन बता रहा था, उस वहाँ पर मैंने क्वेश्चन लिया था फोर एक्स प्लस थ्री के रूप में, और वहाँ पर मैंने बोला था कि ये बहुपद के रूप में था फोर एक्स प्लस थ्री, तो मैंने बोला था कि ये एक एक की आच्छादक है। ये काम हमने क्लास ग्यारह में बहुत क्वेश्चन में किया हुआ है। ठीक है जी, तो वो भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा कैसे है। और आप लोगों ने क्लास ग्यारह में एक एक की आच्छादक तो बहुत अच्छी तरह से पढ़ा हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली यहाँ पर। तो देखिए हमें सिद्ध क्या करना है, सबसे पहले वो लिखेंगे, सिद्ध करना है एफ व्युत्क्रमणीय है, एफ व्युत्क्रमणीय इन्वर्टिबल फंक्शन है। और साथ में क्या ज्ञात करना है, एफ का प्रतिलोम, एफ का, माफ कीजिए, एफ का प्रतिलोम, इनवर्स ऑफ फंक्शन एफ, ये हमें साथ में निकालना है। तो देखिए सबसे पहला काम प्रमाण में जो हमारा यही रहेगा कि हम ये लिखना पड़ेगा कि एफ व्युत्क्रमणीय कब होगा। एफ व्युत्क्रमणीय तभी होता है जब एफ एक एक की आच्छादक हो, है ना। एफ व्युत्क्रमणीय तभी होता है, तभी होता है जब, जब एफ एक एक की आच्छादक हो, एक एक की आच्छादक हो। ये बात लिखने के बाद में अब हम एक एक की आच्छादक प्रूफ करेंगे इसको। तो सबसे पहले एक एक की बात कर लेते हैं। बहुपद फलन वैसे भी एक एक ही होता है, तो एक्स वन एक्स टू दो अवयव लेते हैं हम डोमेन आर में से, और यहाँ पर यदि f x one is equal to f x two है, है ना, उस कंडीशन में एक्स वन बराबर एक्स टू हम लेकर आ गए तो हमारा काम तो हो गया। तो एफ एक्स वन क्या होगा, एफ एक्स बराबर टू एक्स प्लस थ्री है तो two x one plus three, और ये हो जाएगा two x two plus three. यहाँ पर थ्री से थ्री जो है वो कट रहा है जी, तो काट देते हैं। काटा तो क्या बचेगा, two x one is equal to two x two, और यहाँ पर टू से टू भी कट रहा है, तो अब हमारे पास में वैल्यू बच गई x one is equal to x two. तो आ गया x one is equal to x two. चूँकि f x one is equal to f x two है तो उस कंडीशन में हमारे पास में x one is equal to x two है, तो हम कहेंगे एफ एक एक ही है। ठीक है जी, एफ एक एक ही तो हो गया। अब हमें इसको प्रूव करना आच्छादक, तो जो शॉर्ट में हमने काम किया हुआ है वही हम करेंगे। यहाँ पर क्लास ग्यारह में किया हुआ है ना। तो देखिए एफ आर से आर डिफाइन है और एफ एक्स बराबर आपको दिया हुआ है टू एक्स प्लस थ्री, इसके बराबर में मानेंगे वाई, और अब हम एक्स की वैल्यू निकालते हैं आच्छादक में आपको पता ही है। तो एक्स बराबर क्या आएगा, वाई माइनस थ्री, थ्री आया वाई की तरफ माइनस थ्री हो गया, दो का लग गया भाग, ये वैल्यू आएगी। अब चूंकि हमें पता है यदि वाई आर को डोमेन से बिलोंग करता है, y belongs to R codomain है ना, सह प्रांत, वाई जो वो सह प्रांत आर से बिलोंग करता है, तब यहाँ एक्स बिलोंग्स टू आर यानी कि प्रांत से, ये आर जो प्रांत का है ये सह प्रांत का है। क्यों, डायग्राम से समझते हैं। ये हमारे पास में R to R F define है, यहाँ पर डोमेन में है एक्स और यहाँ पर वाई बराबर टू एक्स प्लस थ्री। ठीक है जी। अब देखिए हमने कहा आच्छादक का यहाँ पर ये मीनिंग क्यों होता है कि एक्स की वैल्यू हम क्यों निकालते हैं, इसलिए निकालते हैं क्योंकि हमने ये देखा कि प्रांत के लिए, प्रांत के एक अवयव अक्ष के लिए, है ना, चर के रूप में होता है ना कि सारे अवयवों के लिए बात लागू होती है कि एफ एक्स बराबर वाई है, है ना, यहाँ पर एफ एक्स बराबर वाई, तो एफ एक्स जो है वो अक्ष का बहुपद है और वो कोडोमेन में से आता है। एफ एक्स जो वो परिसर का अवयव होता है ना, तो कोडोमेन में से आता है, तो हम कहते हैं कि अक्ष का ये प्रतिबिंब है, एफ एक्स जो है वो अक्ष का प्रतिबिंब होता है, है ना, इमेज होती है। उसी तरह से हम वाई के लिए बात करें पूर्व प्रतिबिंब की, प्री इमेज की, तो वो भी तो कुछ होनी चाहिए ना। और आच्छादक के लिए हमें ये प्रूव करना होता है कि यहाँ पर कोई भी जो है कोडोमेन में, सह प्रांत में कोई भी वो खाली ना रह जाए। तो उसके लिए हम ये चेक करते हैं कि वाई अगर कोडोमेन से बिलोंग करता है तो उसके लिए एक अवयव, कम से कम एक अवयव होना ही चाहिए। अगर नहीं हुआ ना तो हम कहेंगे वो आच्छादक नहीं है, क्योंकि उसका पूर्व प्रतिबिंब मौजूद नहीं होगा प्रांत में, डोमेन में। तो यहाँ पर हम वाई की वैल्यू पुट करते हैं कोडोमेन में से, और कोई भी कम से कम एक भी अवयव ऐसा आ गया ना, यानी कि एक भी अवयव का मतलब है एक भी वैल्यू एक्स की ऐसी आ गई यहाँ पर कि वो डोमेन में से बिलोंग ना करे, तो वो आच्छादक नहीं होगा, अंतर्क्षेपी हो जाता है। तो यहाँ पर y की आप रियल नंबर में से कोई भी वैल्यू पुट कीजिए, इस वैल्यू में x की वैल्यू रियल नंबर में से ही आएगी, इसलिए हम कहेंगे कि सप्रांत आर के प्रत्येक अवयव का, प्रत्येक अवयव का प्रांत आर में, प्रांत आर में पूर्व प्रतिबिंब मौजूद है, प्री इमेज एग्जिस्ट करती है। जो काम हमने क्लास ग्यारह में किया ना, एकदम आसान भाषा में, वही हमने यहाँ पर किया है। आच्छादक हो गया तो लिखेंगे तो एफ आच्छादक है, और एफ एक एक ही हमने पहले ही सिद्ध किया हुआ है ना, माफ़ कीजिए, एफ आच्छादक है तो लिख देंगे अतः एफ एक एक ही आच्छादक है, और हम लिख देंगे एफ व्युत्क्रमणीय है। एफ व्युत्क्रमणीय है, प्रतिलोम फलन इसका निकाल लेते हैं। प्रतिलोम फलन निकालना मैंने आप लोगों को सिखाया हुआ है कि F R to R define है, एफ एक्स बराबर टू एक्स प्लस थ्री है, इसके बराबर में हमने लिया वाई, और यहाँ से एफ को लेकर आएंगे वाई की तरफ, क्योंकि एफ एक्स बराबर हमने लिया वाई, तो यहाँ से एक्स बराबर हो जाएगा एफ इनवर्स वाई। तो एफ इनवर्स वाई की वैल्यू हमें चाहिए, ये बराबर एक्स के, एक्स की वैल्यू हम निकालेंगे ऊपर से, वो हमने पहले निकाली हुई है, तो यहाँ पर भी निकाल लेते हैं हम two x plus three is equal to y, तो यहाँ से एक्स की value y minus three upon two फिर से निकाल ली हमने, और ये वैल्यू जो ये एफ इनवर्स वाई के बराबर है, तो ये हमारे पास में हो जाएगा इसका प्रतिलोम, ठीक है ना। और इसको आप लोग एक्स के रूप में वाई की जगह एक्स पुट करके एक्स के रूप में ले सकते हो। अतः है प्रतिलोम फलन क्या हो जाएगा, प्रतिलोम फलन हो जाएगा एफ इनवर्स आर से आर में डिफाइन होगा आर टू आर, और एफ इनवर्स वाई की जगह हम एक्स ले लेंगे तो एफ इनवर्स एक्स बराबर यहाँ पर भी हमें एक्स ही लेना होगा, x minus three upon two, ये हमारे पास में प्रतिलोम फलन होगा, ठीक है ना। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन दो हज़ार पंद्रह के पेपर में आया हुआ तीन नंबर का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, यदि एफ और जी दोनों ही आर से आर परिभाषित हैं रियल नंबर में और इस प्रकार परिभाषित है कि एफ एक्स बराबर x square plus one, g x बराबर टू एक्स माइनस थ्री, तो हमें F O G X, G O F X, G O G three ज्ञात करना है। तो बहुत ही आसान है। और कौन सा क्वेश्चन है, कौन सी एक्सरसाइज में, मुझे नहीं मालूम, और आप लोगों को अगर मिलता हो, पता हो तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हो कि क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ से है। मुझे तो ये बनाया हुआ लग रहा है और हो सकता है कि उस टाइम पे दो हज़ार पंद्रह में ये बुक में हो। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास में एफ जो है वो आर टू आर डिफाइन है, एफ एक्स बराबर दिया हुआ है, ये सब कुछ लिखना होता है आंसर में, ध्यान रखें, सीधा ना करें। और जी जो है वो भी डिफाइन है आर टू आर, और g x is equal to two x minus three. यहाँ से सबसे पहले हम निकाल लेते हैं एफ ओ जी एक्स, तो एफ ओ जी यहाँ पर डिफाइन होगा आर टू आर ई, और एफ ओ जी एक्स हमें निकालना है, तो ये हो जाएगा एफ जी एक्स, होगा कि नहीं। जी एक्स की वैल्यू जो है वो पुट करेंगे two x minus three, F x में एक्स की जगह ये वैल्यू पुट कर देंगे क्योंकि एफ, क्योंकि ये एफ एक्स के रूप में बन चुका है ना, पुट करेंगे एक्स की जगह, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो टू एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा और प्लस में वन, इसका होल स्क्वायर खोल लेते हैं, फोर एक्स स्क्वायर और minus two into two four into three twelve, तो माइनस का ट्वेल्व एक्स और थ्री का स्क्वायर होता है नाइन प्लस में वन, तो वैल्यू हमारे पास में क्या आई, four x square minus twelve x plus ten, ये हमारे पास में वैल्यू आ रही है, ठीक है जी। और इसके क्या फैक्टर होते हैं, हम फैक्टर भी कर सकते हैं, ध्यान रखें, और ये भी आंसर हमारा हो जाएगा। तो फैक्टर होते हैं क्या, दस चौक चालीस होते हैं, आठ पंजे चालीस, तेरह हो गए, नहीं होते फैक्टर, तो यहाँ पर यही हमारा आंसर हो जाएगा और ये भी आंसर हो जाएगा, ध्यान रखें, इससे आगे बढ़ने की भी आपको आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है ना। उसके बाद में बात करते हैं जी ओ एफ एक्स की। जी ओ एफ एक्स, एक आंसर तो हमारे पास में ये हो गया। जी ओ एफ एक्स की बात करते हैं, जी ओ एफ जो आपको पता है वो भी आर से आर डिफाइन होगा और यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी जी एफ एक्स, ठीक है जी। और यहाँ से g f x, f x की value x square plus one put कर देंगे, एक्स स्क्वायर प्लस वन, अब ये बन चुका है जी एक्स के रूप में, और जी एक्स जो वो टू एक्स माइनस थ्री है, एक्स की जगह ये वैल्यू पुट कर देंगे अंदर वाली, एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो टू इंटू एक्स की जगह पुट कीजिए x square plus one minus three, two को अंदर मल्टीप्लाई किया two x square plus two minus three, value आएगी हमारे पास में टू एक्स स्क्वायर और two minus three minus one, तो ये वैल्यू हमारे पास में आई।
ठीक है जी। उसके बाद में हम जी ओ जी थ्री की बात कर लेते हैं। जी ओ जी है वो हमारे पास में, वो भी आर से आर डिफाइन होगा, और जी ओ जी थ्री हमें निकालना है, तो जी और यहाँ पर हो जाएगा जी थ्री, है ना। पहले हम जी ओ जी एक्स निकाल लेते हैं, उसमें हम पुट कर देंगे थ्री एक्स की जगह, क्यों जी, माफ़ कीजिए। तो यहाँ पर निकालेंगे जी ओ जी एक्स, तो जी जी एक्स और जी एक्स की value two x minus three है, तो टू एक्स माइनस थ्री हो जाएगा ये, साथ में जी हो गया, तो जी एक्स के रूप में आ गई वैल्यू। तो वापस एक्स की जगह हम ये पुट करेंगे, तो two into two x minus three minus three, यहाँ से हमारे पास में वैल्यू आती है two into two four x minus six minus nine minus माफ़ कीजिए थ्री, ये हो गया माइनस का थ्री, तो वैल्यू कितनी आएगी फोर एक्स माइनस का नाइन। और यहाँ से अब हम पुट कर देंगे एक्स की जगह थ्री, एक्स बराबर थ्री पुट किया तो जी ओ जी थ्री हो जाएगा, और यहाँ पर एक्स की जगह थ्री पुट करेंगे, four into three minus nine, four into three twelve होता है, ट्वेल्व माइनस नाइन कितना होगा, थ्री होगा। तो जी ओ जी थ्री जो है वो थ्री ही आ रहा है ना, तो ये हो गया तत्समक फलन थ्री के लिए ना, वापस वही वैल्यू आ रही है। तो यहाँ पर लास्ट में हमें लिखनी होंगी सारी वैल्यूज़ की जी ओ एफ एक्स क्या है, एफ ओ जी एक्स की वैल्यू क्या है, वो सारी लिखनी पड़ेंगी। शुरुआत में कौन था हमारे पास में, F O ji x, F O ji x क्या रिजल्ट आया था, रिजल्ट आया था हमारे पास में टू एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस वन, या फिर ये value two x minus three का whole square plus one. Last में second last G O F x, G F x की वैल्यू जो वो two x square minus one है, और लास्ट में जी ओ जी थ्री क्या वैल्यू आई, ये वैल्यू आई हमारे पास में थ्री। तो इस तरह से हम आंसर देंगे। क्लियर है जी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट 2014 के एग्जाम में आया हुआ, तीन नंबर का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, मान लीजिए कि F N two Y F x is equal to four x plus three द्वारा परिभाषित एक फलन है, जहाँ कैपिटल वाई जो एक सेट है और डिफाइन है यहाँ पर y belongs to N, y is equal to four x plus three, किसी एक्स बिलोंग्स टू एन के लिए नेचुरल नंबर के लिए सिद्ध कीजिए कि एफ व्युत्क्रमणीय है। प्रतिलोम फलन भी ज्ञात कीजिए, हमें इनवर्स फंक्शन भी ज्ञात करना है और इसे इन्वर्टिबल भी प्रूव करना है। तो ऐसा क्वेश्चन हमने किया हुआ है पार्ट थ्री में, जब हम प्रतिलोम फलन पढ़ रहे थे उस कंडीशन में, और वहाँ पर हमने आर लिया हुआ था, यहाँ पर जो है वो सेट अलग है, तो क्या दिक्कत है, सेट अलग है तो। देखिए F N two Y define है, F x is equal to four x plus three, और यहाँ पर वाई जो वो डिफाइन है किस तरह से, वाई बिलोंग्स टू एन, कैपिटल एन, और y is equal to four x plus three और x belongs to N. ठीक है जी, एक सेट है। अब सेट ये आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा कि x की वैल्यू हम एन में से लें और हमें पता है कि x की वैल्यू एन में से लेंगे, वन पुट किया तो सेवन से स्टार्ट होगा y जो है, है ना, तो सेवन एट नाइन टेन इस तरह से आएगा ये सेट जो है y का। तो अब यहाँ पर देखिए f को हम व्युत्क्रमणीय प्रूफ करेंगे तो हमने ये एक ऐसा क्वेश्चन पहले ही किया हुआ है कि f एक एक ही आच्छादक होना चाहिए। तो जो क्वेश्चन में दिया था वो तो हम लिख ही सकते हैं ना, उसमें क्या प्रॉब्लम है ना, वो तो हम लिख ही सकते हैं कि हमें सिद्ध क्या करना है, हमें दिया हुआ क्या है क्वेश्चन में। तो f व्युत्क्रमणीय है ये तो लिख देते हैं, ठीक है ना, और साथ में f का प्रतिलोम फलन भी ज्ञात करना है, प्रतिलोम फलन। ठीक है जी, करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हम लिखेंगे कि f व्युत्क्रमणीय तभी होगा, जो बात हमने पहले लिखी थी ना, एक क्वेश्चन आया था, f व्युत्क्रमणीय तभी होगा या तभी होता है जब f बाइजेक्शन हो ना, एक एक ही आच्छादक बोलते हैं बाइजेक्शन को। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले बात करते हैं एक एक ही की। दो अवयव लेंगे, x one x two belongs to domain में से एन में से ले लिया जी, और एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू मान लेंगे। ठीक है जी, एक्स वन बराबर एक्स टू हमें प्रूव करना है यहाँ पर। तो एफ एक्स वन क्या होगा, four x one plus three, four x two plus three, f x two हो जाएगा। और आपको पता है कि यहाँ पर थ्री से थ्री कटेगा तो वैल्यू आएगी four x one is equal to four x two. यहाँ पर फोर से फोर कटेगा तो वैल्यू आ जाएगी x one is equal to x two. तो हो गया जी ये तो एक एक ही, f x one is equal to f x two है, उस कंडीशन में x one is equal to x two, तो एफ एक एक ही है। ठीक है जी, एफ एक एक ही है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम आच्छादक की। तो आच्छादक देखिए कैसे प्रूव करेंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसा हमने पहले काम किया हुआ है कि एफ जो है वो एन से वाई में डिफाइन है, एफ एक्स बराबर आपके पास में फोर एक्स प्लस थ्री है। इसके ज़्यादा डिटेल में जाने की आप लोगों को आवश्यकता नहीं है, जो काम मैं कर रहा हूँ वही काम आप लोगों को करना है, ठीक है ना। डिटेल में मैंने इलेवंथ में भी समझाया हुआ है और बहुत सारे क्वेश्चन में समझाया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए आच्छादक के लिए हम क्या करते हैं, एक्स की वैल्यू निकालते हैं ना। तो एक्स बराबर यहाँ से क्या आएगा, क्योंकि फोर एक्स प्लस थ्री हम लिखेंगे यहाँ से Four x plus three is equal to y, तो यहाँ से x is equal to y minus three upon four हो जाएगा। अब चूंकि y अगर बिलोंग करता है किससे, कैपिटल वाई से, है ना। अब कैपिटल वाई का जो सेट है वो सेवन से स्टार्ट होगा, क्यों होगा, क्योंकि ये जो है ये फोर एक्स प्लस थ्री से आएगा, जो हमें क्वेश्चन में कह रहा है ना, देखिए यहाँ पर कि कैपिटल वाई जो फोर एक्स प्लस थ्री से आएगा, एक्स की वैल्यू एन में से आएगी। एक्स की वैल्यू हमने जैसे शुरुआत की वन से स्टार्ट किया तो सेवन, टू हमने पुट किया तो four into two eight plus three eleven, है ना, इस तरह से वैल्यू आएगी। तो सेवन इलेवन ये सेट होगा इसका, ठीक है ना। वाई का सेट जब सेवन इलेवन इस तरह से होगा। तो अब देखिए y बिलोंग्स टू अगर कैपिटल वाई है, यानी कि हम सेवन से स्टार्ट करते हैं कि हमने सेवन पुट किया, सेवन माइनस थ्री फोर होगा, फोर अपॉन फोर वन होगा, है ना। तो एक्स जो वो किससे आएगा, एन में से डेफिनेटली आएगा। अगर इस वाई की वैल्यू छोटी हुई सेवन से तब नहीं आएगा, क्योंकि ये हुआ सिक्स माइनस थ्री तो थ्री हो जाएगा, और three upon four natural number नहीं होता है ना। बात आप लोगों को समझ में आ रही है। तो तब यहाँ y minus three upon four belongs to N, और इसका मतलब ये होगा कि x belongs to N, ठीक है ना। और इस पूरी बात का मतलब मैंने आप लोगों को बताया है कि कोडोमेन में यानी कि सप्रांत, सप्रांत y में कैपिटल वाई है ना, ये कैपिटल वाई है, ध्यान रखें, ये जो ऐसे घुमा रहा हूँ ये स्मॉल वाई है। सप्रांत कैपिटल वाई में या कैपिटल वाई के, माफ़ कीजिए, कैपिटल वाई के प्रत्येक अवयव का, के प्रत्येक अवयव का, के प्रत्येक अवयव का पूर्व प्रतिबिंब प्रांत, प्रांत क्या है, एन, एन में मौजूद है, विद्यमान है। और इसी बात को हम यूँ लिखते हैं ना आच्छादक में, हमने, आपने देखा होगा कि y belongs to small y belongs to capital Y, तो यहाँ पर एग्जिस्ट करता है x belongs to capital N, और ऐसा करता है कि एफ ए बराबर बी, है ना। और यहाँ पर ऐसा हमने पढ़ा हुआ है, और यहाँ पर एक ही जगह क्या आएगा, एक्स आएगा, है ना, एफ एक्स बराबर और बराबर में हो जाएगा वाई। तो ये जो स्टेटमेंट है यही हमारे पास में हमने मैथमेटिकली यूँ लिखा है, ठीक है ना, कि y belongs to y, तो उसके लिए एक पूर्व प्रतिबिंब मौजूद है x belongs to N। और कब है, जब एफ एक्स बराबर वाई है, क्योंकि शुरुआत में हमने एफ एक्स बराबर वाई तो लिया था ना, तो उस कंडीशन में। और ये स्टेटमेंट जो है यही तो बताता है हमें आच्छादक है, है ना। तो ये जो स्टेट, ये जो हमने मैथमेटिकली लिखा है ना, ये इसी कथन का, इसी स्टेटमेंट का मैथमेटिक्स रूप है, ध्यान रखें ये बात, ठीक है ना। कोई आप लोगों को, क्योंकि यूट्यूब में मैंने एक बार वीडियोस देखे थे, पता नहीं क्या क्या बता रहे हैं आच्छादक पतन के बारे में, तो कुछ भी गलत सलत मत पढ़ लेना, ठीक है ना। तो एक एक ही हो गया, आच्छादक हो गया, तो एफ एक एक ही आच्छादक है, एफ एक एक ही आच्छादक है और एक एक ही आच्छादक है, तो आपको पता है क्या एफ व्युत्क्रमणीय है। एफ व्युत्क्रमणीय है तो प्रतिलोम तब आप लोग निकाल ही लोगे, ये प्रतिलोम ही तो है कि एफ एक्स बराबर फोर एक्स प्लस थ्री और इसके बराबर में हमने वाई लिया तो एफ एक्स बराबर हमारे पास में वाई है, तो एफ इनवर्स वाई बराबर हमारे पास में एक्स होगा। एक्स की वैल्यू अब हम निकाल लेंगे यहाँ से, और एक्स की वैल्यू आपको पता ही क्या आई हुई है पहले से ही, y minus three upon four. तो ये हमारे पास में हो गया एक्स बराबर एफ इनवर्स वाई के बराबर है, तो एफ इनवर्स वाई के बराबर। तो प्रतिलोम फलन जो वो एफ इनवर्स वो डिफाइन होगा वाई से एन में, है ना, क्योंकि एफ एन से वाई में डिफाइन है, वाई से एन में डिफाइन होगा। और एफ इनवर्स एक्स बराबर क्या हो जाएगा, इस वाई की जगह हम एक्स पुट कर देंगे तो x minus three upon four, ये हमारे पास में आंसर हो जाएगा। लास्ट में ये जरूर लिखें, ठीक है ना। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन दो हज़ार तेरह के पेपर में आया हुआ तीन नंबर का क्वेश्चन है, और यहाँ पर फाइनली द्विआधारी संक्रिया आ रही है, बाइनरी ऑपरेशन आ रही है इस क्वेश्चन में, बाकी सारे क्वेश्चन में नहीं आ रही थी ना कहीं भी। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन, धनात्मक परिमेय संख्या के समुच्चय क्यू प्लस में निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित स्टार एक द्विआधारी संक्रिया है, A star B equal to A B upon four. सिद्ध कीजिए कि प्रूव हमें करना है स्टार जो वो कम्यूटेटिव है, क्रम विनिमय है, वो साहचर्य है, एसोसिएटिव है। क्यू प्लस में स्टार का इनवर्स एलिमेंट भी हमें यदि कोई है तो ज्ञात करना है, प्रतिलोम अवयव। तो देखिए इस क्वेश्चन में जो दिया है सबसे पहले वो लिख लेते हैं, क्या दिया हुआ है जी कि स्टार जो है वो क्यू प्लस में द्विआधारी संक्रिया है, द्विआधारी संक्रिया है, क्लियर है। और साथ में दिया हुआ है A star B is equal to A B upon four. तो सबसे पहले बात करें हम क्रम विनिमयता की, तो क्रम विनिमयता की बात करेंगे, क्रम विनिमयता ना, कम्यूटेटिविटी। तो उसके लिए आपको पता क्या करना होता है, ए स्टार बी अगर बी स्टार ए के इक्वल है तो जो संक्रिया है वो क्रम विनिमय संक्रिया होती है, और द्विआधारी संक्रिया क्रम विनिमयता का पालन करती है ना। तो देखिए हमें A B belongs to Q plus दिया हुआ है, और यहाँ से ए स्टार बी जो है वो हमारे पास में है ए बी अपॉन फोर, और B A belongs to Q plus है, A B belongs to Q plus, तो यहाँ पर सीधा भी लिख सकते हो कि A B belongs to Q plus. मैंने यहाँ पर उल्टा ले लिया क्योंकि बी की संक्रिया हम ए के साथ में करवा रहे हैं ना। तो B star A equal to होगा B A upon four, B A जो है वो मल्टीप्लाई में है ए और बी, तो हम इसको ए बी लिख सकते हैं, तो ए बी अपॉन फोर हो गया, और ये वैल्यू ए स्टार बी के इक्वल हो जाएगी। तो यहाँ से हम कहेंगे कि A star B is equal to B star A, और ये वैल्यू इक्वल है for all A B belongs to Q plus, है ना, सभी ए और बी जो है उन सभी के लिए, प्रत्येक अवयव के लिए ना। तो लास्ट में कहेंगे आता है क्यू प्लस में स्टार क्रम विनिमय है, क्रम विनिमेय है, ठीक है जी, कम्यूटेटिव है। बात करते हैं साहचर्यता की। तो साहचर्यता के लिए यहाँ पर देखते हैं, साहचर्यता में तीन अवयव हमें लेने होते हैं, A B C belongs to Q plus, है ना, और तीनों के लिए हम संक्रिया लगाएंगे। तो पहले बात करेंगे हम A star B star C की। ए स्टार बी करेंगे तो उसकी वैल्यू क्या होगी, A B upon four, A B upon four. और अब इसकी संक्रिया होगी सी के साथ में, इसको सरल किया, अब इसकी संक्रिया सी के साथ में होगी। तो यहाँ पर देखिए ए बी अपॉन फोर की संक्रिया हम सी के साथ में करवा रहे हैं, तो ए की जगह तो ए बी अपॉन फोर आएगा, तो ए की जगह हमने ए बी अपॉन फोर लिखा, बी की जगह क्या आएगा, सी आएगा, और बी की जगह सी हमने किया, और अपॉन में फोर पहले से है तो वैल्यू हो जाएगी ए बी सी अपॉन में फोर इंटू फोर सिक्सटीन। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं, A star B star C, यानी A star B star C, और यहाँ से ए अलग रहेगा, बी स्टार सी क्या होगा, B C upon four, B C upon four, A की जगह बी, सी बी की जगह सी, है ना। और इन दोनों की संक्रिया करवाएंगे तो ए की जगह तो ए ही है, और इंटू में बी की जगह बी सी अपॉन फोर होगा तो बी सी अपॉन फोर, और एक फोर पहले से है तो वैल्यू क्या हो जाएगी, A B C upon sixteen. दोनों की वैल्यू इक्वल आ रही है, इक्वल आ रही है तो ये साहचर्य है ना। Equation first is equal to equation second, और यहाँ से कह सकते हैं A star B star C is equal to A star B star C. आता है, लिखेंगे नीचे आता है स्टार जो हो साहचर्य है। दो काम तो हमारे हो गए, उसके बाद भी हमसे क्या पूछा गया है, क्यू में स्टार का प्रतिलोम अवयव यदि कोई है तो ज्ञात कीजिए। तो प्रतिलोम अवयव याद कीजिए कैसे निकाला था, उसके लिए हमें चाहिए तत्समक अवयव, तो स्टार का तत्समक अवयव निकालेंगे। तत्समक अवयव, तत्समक अवयव होगा तभी हम प्रतिलोम अवयव निकाल पाएंगे ना। तो मान लेते हैं कि माना तत्समक अवयव जो है आइडेंटिटी एलिमेंट वो ई है, तब हम ए की संक्रिया ई के साथ में करवाएंगे तो A belongs to Q plus और E belongs to Q plus, है ना, और संक्रिया करवाते हैं ए स्टार ई। तो हमें पता है कि वापस क्या आना चाहिए, ए ही आना चाहिए ना। हम तत्समक अवयव के साथ में संक्रिया करवाते हैं किसी अवयव की तो वापस में वही आना चाहिए। तो A star E is equal to E star A, है ना, ये होता है ना तत्समक अवयव में इज इक्वल टू ए। तो ए स्टार ई क्या होगा, ए बी अपॉन बी की जगह क्या आएगा, ई, तो ए बी अपॉन फोर और is equal to E A upon four, माफ़ कीजिए फिर से मैंने वही लिख दिया, ए ई अपॉन फोर।
बी की जगह ई आ गया और ये इक्वल होगा ए के। तो कोई भी दो ले लीजिए और यहाँ से हम ई की वैल्यू निकाल लेंगे। तो ई क्या आएगा, A E upon four is equal to A मैंने लिया, ए से ए कटेगा और कटेगा तो यहाँ पर आएगा वन, तो ई बराबर क्या आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई किया फोर को वन से तो ई बराबर आया फोर। तत्समक अवयव हमारे पास में फोर आ गया, ठीक है जी। तो लिख देंगे आता है तत्समक अवयव, तत्समक अवयव इज इक्वल टू फोर। अब यहाँ से प्रतिलोम अवयव निकालना बड़ा ही आसान हो जाएगा और आप लोगों को पता है प्रतिलोम अवयव कैसे निकालते हैं। कोष्टक में यहाँ पर बता देता हूँ कि ए की संक्रिया मैं प्रतिलोम अवयव के साथ में कराऊंगा ए इनवर्स के साथ में, तो हमारे पास में ई आना चाहिए और साथ में ए इनवर्स की संक्रिया में ए के साथ में कराऊंगा ना, तो दोनों ही कंडीशन में हमारे पास में तत्समक अवयव आना चाहिए। ये कंडीशन होती है प्रतिलोम अवयव की। तो हम मान लेते हैं यहाँ पर कि माना प्रतिलोम अवयव है तो हम आई मान लेते हैं, है ना, इनवर्स से, तो आई प्रतिलोम अवयव है ए का, प्रतिलोम अवयव है A belongs to Q plus का, ठीक है जी। और यहाँ पर आई भी प्रतिलोम अवयव है तो ये क्यू प्लस से बिलोंग करेगा, ठीक है ना। स्मॉल आई हमें लेना होगा यहाँ पर, कोई भी अवयव ले लीजिए, प्रतिलोम अवयव के लिए आप लोग ए इनवर्स भी ले सकते हो, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पर स्मॉल आई लिया है क्योंकि इनवर्स जो है वो प्रतिलोम को दर्शाता है, इसलिए इनवर्स का आई मैंने ले लिया। अब यहाँ से हम संक्रिया करवाते हैं कि A I belongs to Q plus और यहाँ से ए स्टार आई क्या होगा, ए आई अपॉन में फोर, है ना। और इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, तत्समक अवयव के बराबर में, है ना। तो मैं यहाँ पर सारी संक्रियाएं लिख लेता हूँ पहले कि A star I is equal to I star A is equal to E. अब सारी वैल्यूज पुट कर देता हूँ, A I upon four is equal to I A upon four is equal to E की वैल्यू क्या है, फोर, है ना। एकदम सिंपल भाषा में हमने ले लिया जो हमने कंसेप्ट सीखा हो उसी को। और यहाँ से कोई भी दो ले लीजिए, आई की वैल्यू निकाल लीजिए। तो A I upon four is equal to four, तो यहाँ से आई इज इक्वल टू क्या होगा, four into four cross multiply किया सिक्सटीन अपॉन में ए। तो आई हमारे पास में प्रतिलोम अवयव जो वो क्या आया, आता है प्रतिलोम अवयव, प्रतिलोम अवयव हमारे पास में आया I is equal to sixteen upon A. प्रतिलोम अवयव जो आप लोग बी भी मान सकते हो, कोई भी अवयव मान सकते हो, ठीक है ना। ऐसी कोई कंडीशन नहीं है कि आई मानो या कुछ और मानो। और कुछ पूछा है क्या, तो मौजूद है प्रतिलोम अवयव और वो हमारे पास में क्या है, ए अपॉन सिक्सटीन। अब प्रतिलोम अवयव जो वो संक्रिया में किसी अवयव के लिए होता है, तत्समक अवयव जो वो पूरी संक्रिया का होता है, ठीक है ना, क्योंकि अलग अलग अवयव के लिए प्रतिलोम अलग अलग हो सकते हैं ना संक्रिया में।
ठीक है जी, तो ये हमारे पास में ए का प्रतिलोम हो गया I is equal to sixteen upon A. अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, दो हज़ार ग्यारह के पेपर में आया हुआ तीन नंबर का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, यदि F R to R F X is equal to two x minus three define है और जी भी आर में डिफाइन है, g x is equal to x plus three upon two, तो सिद्ध कीजिए कि F O G is equal to G O F is equal to I R. ये हमें प्रूव करना है। I R आपको पता ही है, आर में तत्समक अवयव है। ठीक है जी, तो जो दिया हुआ है सबसे पहले उसकी बात करते हैं कि F R to R F x is equal to two x minus three और जी हमें यहाँ पर डिफाइन है are to are और g x is equal to x plus three upon two. सबसे पहले एफ ओ जी की बात करते हैं, तो एफ ओ जी यहाँ पर डिफाइन होगा, आपको पता है सारे जो हैं वो आर ही हैं सेट, तो आर से आर में, तो एफ ओ जी एक्स निकालेंगे हम और एफ ओ जी एक्स यहाँ पर क्या आएगा, एफ जी एक्स हो जाएगा ये, और जी एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे x plus three upon two, तो ये हो जाएगा F x plus three upon two. G x की जगह ये वैल्यू पुट कर दी, अब ये बन गया एफ एक्स के रूप में, एफ एक्स बराबर टू एक्स माइनस थ्री है, एक्स की जगह ये वैल्यू पुट करेंगे तो two into x plus three upon में टू माइनस थ्री, टू से टू यहाँ पर कटा तो रिजल्ट हमारे पास में क्या आया, एक्स प्लस थ्री बचा यहाँ पर और यहाँ पर माइनस का थ्री, थ्री से ये माइनस थ्री भी कटा तो हमारे पास में एफ ओ जी एक्स बराबर क्या आया, ये वैल्यू आई एक्स, तो वापस एक्स ही आ गया, तो ये तत्समक है। ठीक है ना। आगे बात करते हैं, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मान लेते हैं इसको। बात करते हैं जी ओ एफ की, तो जी ओ एफ भी आर से आर में डिफाइन होगा और यहाँ से हमारे पास में जो वैल्यू है वो हो जाएगी जी ओ एफ एक्स की, जी बड़ा कोष्टक एफ एक्स हो जाएगा और एफ एक्स जो आपको पता है क्या है, टू एक्स माइनस थ्री, तो जी टू एक्स माइनस थ्री हो गया। अब जी एक्स की जो वैल्यू है वो क्या है, x plus three upon two, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक्स की जगह ये वैल्यू पुट कर देंगे, तो टू एक्स माइनस थ्री और प्लस में थ्री है ही, अपॉन में टू है ही। ठीक है जी, यहाँ से माइनस थ्री प्लस थ्री कट जाएंगे और वैल्यू बचेगी टू एक्स अपॉन में टू, टू से टू भी यहाँ पर कटेगा तो वैल्यू हमारे पास में क्या आएगी, एक्स। ठीक है जी, तो यहाँ पर जी ओ एफ, जी ओ एफ एक्स जो है उसकी वैल्यू भी एक्स ही आ रही है, तो ये भी तत्समक है। ठीक है ना, और ये भी तत्समक है, तो यहाँ पर आर ही एस जो सेट है वो, ठीक है ना, तो ये भी ऊपर वाला भी I R, नीचे भी I R, तो इक्वेशन, ये इक्वेशन नंबर हो गई टू। इक्वेशन फर्स्ट हुआ है सेकंड से जी ओ ऊपर कौन था, एफ ओ जी है ना, एफ ओ जी X is equal to G O F x is equal to x आ रहा है, तो ये वैल्यू आई एक्स के इक्वल होगी, है ना। और माफ़ कीजिए, सेट यहाँ पर एक्स नहीं है, आर में एक्स के लिए ये तत्समक फलन की वैल्यू होगी, ठीक है जी। तो I R x के बराबर हो गई और अब एक्स हटा देंगे तो हमारे पास में रिजल्ट क्या आएगा कि F O G is equal to G O F is equal to I R, ठीक है ना। तत्समक फलन का पूरा कंसेप्ट आप लोगों को पता ही है, और नहीं पता है तो देख लेना वीडियोज। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, 2010 में आया हुआ है, 3 नंबर का क्वेश्चन है। देखते हैं क्या है क्वेश्चन। यदि एफ एक्स बराबर log base E one plus x upon one minus x तथा जी एक्स बराबर three x plus x cube upon one plus three x square, तब एफ ओ जी एक्स का मान ज्ञात कीजिए, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आने चाहिए और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं तो आपको पता ही है, मारवाड़ी में कहावत है जी सोरा हो गया ना, तो जी सोरा हो जाता है। कैसे देखते जाइए आप लोग। Three x plus x cube upon one plus three x square G x के बराबर है, हमें निकालना एफ ओ जी एक्स, तो यहाँ पर ये हो जाएगा एफ बड़ा कोष्टक जी एक्स और जी एक्स की वैल्यू ये हमारे पास में ही पुट कर देंगे, three x plus x cube upon में वन प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है जी। ये बन गया हमारे पास में एफ एक्स के रूप में। एफ एक्स बराबर हमारे पास में ये वैल्यू है, तो एक्स की जगह ये पूरी वैल्यू पुट करेंगे, पुट करेंगे तो लॉग बेस ई बड़ा कोष्टक ले लेते हैं, वन प्लस एक्स की जगह ये value three x plus x cube upon one plus three x square और अपॉन में one minus three x plus x cube upon में one plus three x square. बड़ा कोष्टक मैंने यहाँ पर क्यों लिया है, क्योंकि छोटे कोष्टक के लिए, छोटा कोष्टक जो है वो इसके लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है जी। अब हम इसका करेंगे सॉल्यूशन, यहाँ पर नहीं छोड़ सकते इसको क्योंकि 3 नंबर का क्वेश्चन है, है ना। तो देखिए लॉग बेस ई एलसीएम ले लेते हैं, बड़ा बट्टा जो है मेन बट्टा जो बीच में है उसको मैंने पहले लिख लिया, बहुत बड़ा है ना, और ऊपर वाली वैल्यू का LCM three one plus three x square, ये मल्टीप्लाई होगा इस वन से, तो one plus three x square plus three x plus x cube ये हमारे पास में है ही, अपॉन में हमने एलसीएम लिया तो सेम एलसीएम one plus three x square यहाँ पर भी होगा, ये मल्टीप्लाई होगा वन से तो one plus three x square, minus को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो minus three x minus x cube, ठीक है जी। और यहाँ पर एलसीएम जो है वो दोनों के सेम है, सेम एलसीएम है तो हम काट देंगे जी। अब जो बच रही वैल्यू उसी से हमें सॉल्यूशन करना होगा, तो लॉग बेस ई क्या वैल्यू बच रही है, one plus three x square plus three x plus x cube upon में one plus three x square minus three x minus x cube. तो अब इन दोनों के हमें करने होंगे फैक्टर। वैसे तो आप, आप लोग आप लोगों को बता दूं कि ये दोनों वैल्यू जो है, ऊपर वाली वैल्यू जो है वो वन प्लस एक्स का क्यूब होती है, नीचे वाली वन माइनस एक्स का क्यूब होती है, वन माइनस एक्स का होल क्यूब होती है। आप लोग इनका क्यूब निकाल के देख सकते हो, ये वैल्यूज आने वाली हैं। फिर भी हम यहाँ पर करेंगे फैक्टर, क्योंकि फैक्टर कैसे करते हैं वो भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा और बहुत कुछ समझ में आ जाएगा अगर फैक्टर करना समझ में आ गया तो। तो देखिए सीधे सीधे फैक्टर तो होंगे नहीं, तो हम क्या करेंगे, वन और एक्स क्यूब को हम एक जगह रखेंगे क्योंकि a cube plus b cube का फॉर्मूला बना सकते हैं यहाँ पर, और three x square plus three x को एक जगह रखेंगे, ठीक है ना। और इसी तरह से नीचे वन माइनस एक्स क्यूब को एक जगह रखेंगे और three x square minus three x को एक जगह। अब a cube plus b cube हम बनाएंगे इसको, तो आपको पता है वन का क्यूब वन ही होता है, तो हम इसको यूँ लिख सकते हैं one cube plus x cube, और इन दोनों में थ्री कॉमन आया, एक्स कॉमन आया, तो अंदर बचा x square plus one, three x common आ गया ना, और अपॉन में one cube minus x cube, पूरा बता रहा हूँ ना, और यहाँ पर थ्री एक्स कॉमन आया तो अंदर बचा एक्स स्क्वायर माइनस, माफ़ कीजिए एक्स कॉमन आ गया एक, कुछ गड़बड़ हुई है कि हाँ एक्स स्क्वायर था यहाँ पे, ये मैंने क्यूब कर दिया, तो यहाँ पर एक्स ही बचेगा अंदर, है ना, अंदर जो है वैल्यू एक्स ही बचेगी, three x square plus three x, और यहाँ पर एक्स ही बचेगा, नीचे भी x plus x minus one बचेगा, माफ़ कीजिए एक्स माइनस वन। क्लियर है जी। अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस ये वैल्यू आनी चाहिए, यहाँ पर भी ये वैल्यू आनी चाहिए। अब देखिए लॉग बेस ई और one cube plus x cube, तो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए a cube plus b cube का क्या होता है formula, a plus b, a square minus a b plus b square, ये फॉर्मूला होता है। ये फॉर्मूला हम यहाँ पर लगाएंगे, ए की जगह वन, बी की जगह एक्स, तो one plus x, one plus x, आगे वन स्क्वायर वन होता है, minus a into b, one into x, one into x, है ना, पूरा लिख देता हूँ, one cube plus x cube, यहाँ पर होगा वन प्लस एक्स, यहाँ पर वन का स्क्वायर, यहाँ पर वन इंटू एक्स और प्लस में एक्स स्क्वायर। तो ये वैल्यू हम लिखेंगे, वन स्क्वायर वन होता है, वन इंटू एक्स एक्स होगा और प्लस में एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है थ्री एक्स अंदर x plus one, x plus one को हम लिख सकते हैं वन प्लस एक्स, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वन प्लस एक्स लिख दिया अपॉन में, इसी तरह से हमारे पास में वैल्यू हो जाएगी ए क्यूब A cube minus B cube के फॉर्मूले से। फॉर्मूला होता है A minus B, A square plus A B plus B square, ठीक है जी। तो यहाँ पर one cube minus x cube बराबर क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स और one plus x plus x square, तो ये वैल्यू हो जाएगी। तो वन माइनस एक्स और one plus x plus x square, ठीक है जी। प्लस में थ्री एक्स है और x minus one, x minus one में हम क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर वन माइनस एक्स है ना, तो माइनस कॉमन लेंगे, माइनस कॉमन लेंगे वो आएगा बाहर, ठीक है जी। बाहर आएगा तो थ्री एक्स से पहले लग जाएगा और अंदर वैल्यू क्या बचेगी, वन माइनस एक्स, निशान चेंज हो जाएंगे अंदर, क्लियर है। तो लॉग बेस ई, अब इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, वन प्लस एक्स, हमने कॉमन लिया वन प्लस एक्स, तो यहाँ बचा one minus x plus x square, यहाँ बचा प्लस का थ्री एक्स अपॉन में इन दोनों में वन माइनस एक्स कॉमन आया, यहाँ है one plus x plus x square, यहाँ माइनस का थ्री एक्स और log base e one plus x, और यहाँ पर ये वैल्यू जो है क्या आएगी, one plus two x plus x square, three x minus x two x हो गया, अपॉन में minus three x plus x minus का टू एक्स हो जाएगा, तो one minus x one minus two x plus x square. ये दोनों फॉर्मूले बन रहे हैं, ऊपर तो बन रहा है वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, नीचे वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। इन दोनों के फैक्टर भी मैं आप लोगों को करके बता देता हूँ। फॉर्मूला तो आप लोगों को पता है, फैक्टर कैसे करते हैं वो पता शायद ना हो। तो देखिए टू कैसे फैक्टर करने हैं कि मल्टीप्लाई करें तो एक्स स्क्वायर हो जाए, एक्स स्क्वायर इंटू वन हो जाए, तो आपको पता है क्या होगा, one plus x plus x, two x को हमने लिखा एक्स प्लस एक्स, प्लस में एक्स स्क्वायर है, अपॉन में वन माइनस एक्स और माइनस टू एक्स को क्या लिख देंगे, one minus x minus x, minus two x को लिखा हमने माइनस एक्स माइनस एक्स, ठीक है ना। और यहाँ से हम फैक्टर करेंगे, सारा फैक्टर सिस्टम बता रहा हूँ आप लोगों को, है ना। फॉर्मूले तो आप लोगों को पता होंगे, स्क्वायर खोलना आप लोगों को आता होगा। अब देखिए यहाँ पर इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, वन कॉमन आ रहा है, हमने वन कॉमन लिया तो ये मैं मंजिला कोष्टक ले लेता हूँ, मंजिला कोष्टक मैंने लिया, इन दोनों में वन कॉमन आया तो अंदर बची वैल्यू वन प्लस एक्स, इन दोनों में एक्स कॉमन लिया तो अंदर वैल्यू बचेगी यहाँ पर वन और यहाँ पर एक्स, तो एक्स प्लस वन या वन प्लस एक्स।
यहाँ पर वन बचा, एक्स कॉमन ले लिया, यहाँ पर एक्स बचा। क्लियर है जी। इसी तरह से हम नीचे वैल्यू करेंगे। हालांकि सॉल्यूशन जो वो बड़ा हो रहा है, लेकिन आप लोगों को मैंने बोला था ना एक एक पॉइंट समझना चाहिए। जब आप लोगों को पता ना हो कि ये किसका क्यूब है, क्योंकि देखिए ये तो मैंने आप लोगों को बता दिया है ना, जो शुरुआत में यहाँ पर चलते हैं हम, कि मैंने आप लोगों को बता दिया कि ये वन प्लस एक्स का क्यूब है, ये वन माइनस एक्स का क्यूब है। बाई चांस आप लोगों को एग्जाम में इतने सारे QUESTIONS आते हैं, आप लोगों को पता नहीं होता कि क्यूब है क्या किसी का, है ना। तब आप लोग फैक्टर करना आप लोग आते हैं तो फिर बात बन जाएगी, इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ मैं, ठीक है ना। हालांकि आप लोगों को पता चल ही जाएगा, इतनी प्रैक्टिस आप लोग करोगे तो, कि ये क्यूब है वन प्लस एक्स का। इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, मंदला कोष्टक लेंगे यहाँ पर भी, इन दोनों में कॉमन आ रहा है वन, तो वन माइनस एक्स। इन दोनों में कॉमन आ रहा है माइनस का एक्स, तो यहाँ बचा प्लस का वन, यहाँ माइनस का एक्स। कॉमन लेना तो आप लोगों को आता होगा। और यहाँ से देखिए अब वन प्लस एक्स तो बाहर है ही, अंदर वन प्लस एक्स दोनों में कॉमन आ रहा है, कॉमन लिया तो यहाँ बचा वन, यहाँ बचा एक्स। इसी तरह से नीचे हम वैल्यू लेंगे वन माइनस एक्स, और यहाँ पर वन माइनस एक्स दोनों में कॉमन आया, यहाँ बचा वन, यहाँ माइनस का एक्स। क्लियर है जी। तो तीनों अब मल्टीप्लाई में हो चुके हैं, और वैल्यू जो ऊपर ऊपर सेम है नीचे सेम है ना, और वैल्यू क्या है one plus x, one plus x, one plus x, क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स का क्यूब हो जाएगा। तो सीधा ही लिख देता हूँ वन प्लस एक्स का क्यूब, नीचे क्या होगा वन माइनस एक्स का क्यूब, ठीक है ना। और एक साथ क्यूब ले लेता हूँ मैं, दोनों का ही क्यूब है तो one plus x upon one minus x, इसका होल क्यूब। लॉग में आपको पता है कि पावर जो होती है वो आगे आ जाती है, पावर को हम आगे लेकर आएंगे तो देखिए क्या मैजिक रिजल्ट आएगा हमारे पास में, मैजिक वाला आंसर आने वाला ना। ये जो वैल्यू है ये वाली, ये एफ एक्स की वैल्यू थी शुरुआत में, ध्यान से देखिए, एफ एक्स बराबर log base e one plus x upon one minus x, किसकी वैल्यू है एफ एक्स की, तो इसकी जगह एफ एक्स होगा तो थ्री एफ एक्स, ये हमारा आंसर आया किसका, हम कहाँ से चले थे एफ ओ जी एक्स का, ठीक है ना। तो एफ ओ जी एक्स बराबर ये वैल्यू आई है। तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो को लाइक कर देना, शेयर सभी को करना ही है क्योंकि PREVIOUS YEAR के पेपर हैं तो कोई भी छूटना नहीं चाहिए, और सब्सक्राइब आप लोगों को करना ही करना है। पीछे के वीडियोज़ यानी कि CHAPTER 1 के थ्योरी के एक्सरसाइज के वो सारी वीडियोज़ आई के निशान पे, या फिर चैनल में सर्च कर लीजिए, या फिर डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, बहुत सारे चॉइसेस आपके पास में हैं।
और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जो है वो जरूर कर लेना जी। अभी मेरा गला जो बैठता जा रहा है। Thank you so much, video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।